कसम खाईए बाबा साब की और कसम खाईए अपने बुद्ध की और कसम खाईए अपने धम की और कसम खाईए अपने बच्चों की और कसम खाईए अपनी के आप ऐसे किसी काईकर में नहीं जाएंगे जो काईकर बाबा साहिब अम्बेटकर 18 मार्च 2023 को आगरे में फिर उसी स्थान पर खुब रोए बार बार रोए हर साल रोते हैं 2023 में भी बाबा साहिब अम्बेटकर ठीक उसी जिगे क्यों बार बार रोते हैं जो 1956 में रोए थे 18 मार्च को दो काईकरम आगरे में लगे दोनों बाबा साप के नाम से लगे एक को लगाने वाले भंते डॉक्टर के के राहुल दूसरे को लगाने वाले पुराने नेता बीएसपी के धर्म प्रिकास भारती दोनों ही काईकरम के अंदर भिक्कू थे दोनों ही काईकरम बाबा साप के नाम पर थे दोनों ही काईकरम 18 मार्च को थे बलकर एक काईकरम तो दो तीन दिन भी था पर 18 मार्च बाबा साप के भाशन जो उन्होंने आगरे में दिया उसी के उपर उसी की थीम और उसी को रखकर सामने किया गया जो व्यक्तिक आइकन लगाता है और बावा साब के इस्थान पर या बावा साब के नाम से या बावा साब की जगे से या बावा साब की समय से या बावा साब की सन से या बावा साब की बात से वो बावा साब की बात नहीं मानता बावा साफ वहां इसलिए रूई थे, क्योंकि पढ़े लिखे जो लोग थे जिन पढ़े लिखे लोगों को उन्होंने बिदेष बेजा जिन बिदेष में पढ़े आने वाले लोगों से उन्हें उम्मीद थी के दस बावा साव और त्यार हो जाएंगे 16 बाबा साव और तयार हो जाएंगे 200 बाबा साव और तयार हो जाएंगे 2000 बाबा साव और तयार हो जाएंगे उन्हों लोगों ने अपनी रोजी रोटी कमाई और अपने जीवन को सुखी बनाने के लिए लग गए इस से उनको हतासा हुई निरासा हुई ये हतासा और निरासा ये मायूसी उन्होंने 18 मार्श 1956 में आगरा के अंदर कही उसी बात को लेकर क्योंकि आगरा को दलितों की राजधानी बताए जाता है और वो सही में दलिद्रों की दलितों की राजधानी ही है जो व्यक्ति वहां काईक्रम लगाते हैं वो बाबा साब की बात को आगे बढ़ाने के लिए काईक्रम लगाते हैं वो कहते हैं कि बाबा साब तेरा मिसन अधूरा और हम करेंगे पूरा अगर मैं मेरा सीधा बोलेंगे तो पकड़े जाएंगे वहाँ जो काईकरम लगा दो काईकरम लगे एकी दिन और दोनों अलग अलग और दोनों एक दूसरे के सहयोगी नहीं अगर दोनों एक दूसरे के सहयोगी होते तो काईकरम एक होता बड़ा काईक्रम होता, उसका मैसेज पूरे दुनिया में जाता अभी उसका क्या मैसेज गया है? इन में फूट है, इन में आपस में लड़ाई है, इन में सामज जसे नहीं है, इन में समन में नहीं है ये अपने महापरुस की बात नहीं मानते ये महापरुस के हर एक मौके पर अपनी डाल गलाते हैं अपनी नियतागरी करते हैं अलग-अलग काईकन लगाते हैं अलग-अलग बात कहते हैं और एक दूसे से मिलना भी पसंद नहीं करते हैं यह message जाता है उन लोगों में जो बावा साब के उस समय विरोधी रहे सत्रू रहे और जो आज भी बावा साब के विचारों के सत्रू हैं और विरोधी है और सत्रू और विरोधी बड़े खुश होते हैं यह देखे कि आपस महीं लड़ रहे हैं मर रहे हैं फूट रहे हैं और वो व्यक्ति 2006 के अंदर हमारे जब एक गोल्डन जुबला दिख्षा काईक्रम हुआ था तो उसमें पीछे बैठे हुए थे तब तक और उने कोई चीवर बगएरा लिया नहीं पता नहीं उनका चीवर कहां से आया है कैसे आया है क्योंकि कोई भी भिक्कु अपने वारे में नहीं बताता उसका चीवर कैसे आया कहां आया उन्होंने चीवर पहन के काम करना शुरू किया, धंब भूमी के नाम से काम किया और एक अपना अलग मठ बनाया भिक्कु संग अलग और वो अलग है, कुछ भिक्कु उन्होंने बनाए, कुछ चले, कैसे बनाए, कैसे नहीं बनाए ये भिक्कु संग जाने विने पिटक का जो नियम है वो जाने या जो लोग पूछना जाने वो जाने पर उन्होंने मठ बना के काम सुरू किया उन्होंने वहाँ 18 मार्च को घोचित किया और कारिकरम लगाया कारिकरम में कितना पैसा आता है, कितना पैसा जाता है, क्या खर्चा होता है, कौन पैसा लेता है, कौन देता है, कौन कैशिर है, क्या रूप रेखा है, भिक्कु संग के क्या नियम है, भिक्कु संग उस नियमों पे चलता है या नहीं चलता है, भिक्कु संग है भी या नहीं है किसी को कोई लेना दरा नहीं कोई जानकारी चाहता भी नहीं कारी करम को रंगारंग बनाने के लिए जितने चीज़ें आश्ख होती है किसी आम कारे करता के लिए भिखको ने भी वही अपपलाई की जो हमारे समाज के Sun celebrity हैं जो हमारे समाज के ऐसे लोग हैं, जो कोई मुख्य काम करते हैं, जिनके नाम को आगे बढ़ाया जा सकता है, उसका लाब लिया जा सकता है, उससे लोग इखटे किये जा सकते हैं, उसके नाम से इखटे किया जा सकते हैं, उनका पूरा उपयोग किया गया, जैसा कि आम मंचोपे या राजनितिक मंच हैं सब दे के भूल जाते हैं दे दिया तो क्या हिसाब देना बात खत्म हो गई वही दूसरा काईकरम जो धंप्रिकास भारती जी ने लगाया उन्होंने राश्टिय बहुत महासभब बनाई हुई है उन्होंने बाकाइदा इसवार एक ड्रेस कोड़ भी बनाया जैसा कि सभी बामसेफ के संगठनों ने और भी जो समतासनिक दल है या कोई सुखव सनिक दल है जो लड़कों के दलवाल है अपनी ड्रेस अपने अपने गंचा अपने तोपी अपना-पना सोल्डर अपना-पना कैब बनाते हैं वैसे ही उन्होंने भी ड्रेस बनाई है वहा भी पत्रकार को आप बनाना चाहें, वो आपके दरवाजे पे हाजिर है, पत्रकार आप से कभी नहीं पूछेगा कि आप अलग-अलग कारेकरम क्यों कर रहे हो, एक ही सहर में दो लोग अलग-अलग कारेकरम क्यों कर रहे हो, कोई पत्रकार नहीं, कोई पत्रकार है उसका पती उस जो में इस्ट्रीम मीडिया में है इसलिए पत्रकारों से यह उम्मीद करनी बेकार है कि वो कभी इस बात को कहेंगे भी कि एकी सहर में बावा साथ के नाम से आप अलग अलग दो काईकरम लगाओगे तो इससे बावा साथ रोएंगे या खुश होंगे या हसेंगे मुमेंट तूटेगा या मुमेंट बढ़ेगा कोई नहीं सोचता जो व्यक्ति काईकरम लगाता है उसको पैसा बहुत बसता है अब भी मैंने बताया था कि कैसे एक काईकरम के दोरान में 14,00,000 रुपे एक चीवर धारी को बचे और उसका बाकाइदा बैवरा भी और उसके जो साथ वाले लोग थे उन्होंने बताया भी तो चीवर पर लोग पैसा देते हैं चीवर को यकिन करके पैसा देते हैं चीवर के अंदर कैसा व्यक्ति है वो विन्य को मानता है या नहीं मानता है इससे कोई मतलब नहीं वैसे भी लोगों को विन्य पिटक और विन्य के वारे में और धम के नियमों के वारे में कोई जानकारी देता भी नहीं और लोग खुद भी जानकारी लेना चाहेते नहीं तो काईक्रम में खुब सारा पैसा खटा होता है और पूरा व्यक्ति बाद होता है उसमें व्यक्ति चाहे चीवर के अंदर हो चाहे चीवर के बाहर हो व्यक्ति ही प्रमोट होता है व्यक्ति ही आगे बढ़ाया जाता है जबकि भावस आपने हीरोशिप के लिए और व्यक्ति सफिद ड्रेस में होते हैं, पर्ची उनके हाथ में होती है और वो किसी ना किसी की पर्ची के लिए आग्रह करते रहते हैं कि पैसा उनको दें दूसरा वाला जो धंपरिकास भारती जी का था काईकरम उसमें एक बादल सिंग करके सजन है जो वहां के सर्वे सर्वा हैं और जो वहां के महा सचिम है उनसे मेरी बात हुई थी उन्होंने कहा था कि आप आईए फिर उन्होंने कहा कि मैं भारती जी से पूछूंगा भारती जी अगर कहेंगे तो मैं बात करके आपको बताऊंगा ना उनका फोन आया ना उन्होंने कहा, मैंने बाद में उनको फोन करके कहा, आपने मुझे बलाया नहीं, क्या बात होगी, भारती जीने कहा नहीं या क्या बात होगी, मैं आता अगर आप कहते तो, खेर उन्होंने वो बड़े एक्सपर्ट सज्जन है, उनको सब पता है क्या बोलना चाहिए, वो बात को घुमा के चले गए, पर मैंने उसे पूछा कि आप एक साथ काईकरम क्यों नहीं किये, आप एक साथ काईकरम क्यों नहीं लगाते हो, ऐसा क्या किया जाए, कि आप सब एक साथ होके काईकरम लगा हो, एक सहर में एक काईकरम, एक महान, एक महान वि कौन व्यक्ति ऐसा है जो समण नहीं है क्या बादल सिंग समण नहीं है क्या धंप्रिकास भारतिया समण नहीं है क्या वो लोग समण नहीं है क्या वो जो अलग से भिक्कू बैठे वो समण नहीं है या वो जो केके राहूल डॉक्टर है क्या वो समण नहीं है क्या उनके जो सि हम कोई संग्धन तो है नहीं समढ़ संग में हम एक सिंपल से काम करने वाले सालहण आदमी हैं हमारा बार बार कहने का मतलब बनता है कि आप इखट्यों के काम कीजिए इखट्यों के काम कीजिए पर आप बात को ठाल जाते हैं मैंने डॉक्टर केकिल राहूल जो भिक्कू है बहनते हैं उनको भी फोन किया उनसे बात हुई मैंने उनसे कहा कि एक ही सहर में लोज काईक्रम हो दो लगाएंगे उन्होंने भी यह कहा आप कर तो रहे हैं बूंद समनसंग काम कर रहा है, इक्षटा करने Cancer का, यह तो वह बात मानते हैं, दोनों मानते हैं, पर वो खुद नहीं इक्षटा होना चाहते हैं और समनसंग की संकी लोगों की बात भी नहीं मानना चाहते हैं वही कायक्रम तया करता है, वही लोगों की ड्रेस तया करता है, वही पैसा रखता है, वही पैसा खर्च करता है, उसी से पत्रकार बात करते हैं, वही पत्रकारों को बुलाता है, वही पत्रकारों को खर्चा देता है, वही कायक्रम कैसा होगा, डिसाइड करेगा, किसको क्या है वो तैय करेगा किसको क्या हटाना है वो तैय करेगा कब क्या करना है वो तैय करेगा सब कुछ व्यक्ति होता है इसलिए ये प्रधानी मंच माला पोश्ट और पैसा और चंदा इसको कोई नेता छोड़ेगा चाहें वो चीवर में हो चाहें वो भिक्कू हो चाहें वो राजनेता हो चाहें वो बुद्धी जीवी हो चाहें वो अपसर हो चाहें वो कोई बहुत बड़ा लीडर हो चाहें वो आजकल का लड़का हो कोई भी व्यक्ति जो एक वार कार में बैठ जाता है जिसक और माननेवर और सहाब, और जिसको स्रीमान और प्रधान का अलंकार मिलता है, जिसके वावा होती है mniej, जिसके जयकारे होते हैं, जिसको अटा आते है, मेरी चल रही है, चल जाएगी, उसको दिन रात सपने आते हैं, कि वो सुबे का या तो मुख्यमंती बनने वाला है और या पूरे का पूरे भारत का प्रधान मंती बनने वाला है इन दो सपनों के लावा से कोई सपने नहीं आते वो अपने सपने नहीं छोड़ना चायता नहीं उनको तोड़ना चायता है चाहें वो मरने को त्यार हो वैसे भी ये जितने भी बुज़र्ग लोग हैं इनके पैर कबर में लटके हुए हैं और ये अपनी उम्र पार कर चुके हैं और ये सब मरने वाले हैं पर वो छोड़ेंगे नहीं वो इसलिए नहीं छोड़ेंगे क्योंकि ये राग ऐसा है ये राग ऐसा है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा दुएस है तो वो लड़ जाएंगे मर जाएंगे दुनिया वर की बहाने बनाएंगे पर इखटे नहीं होंगे वो बावा ये झाएंगे अभी 14 अपैल आ रही है तो सब लोग अलग अलग फिर काम करेंगे एक सहर में एकी दिन 14 अपैल को 10-10 जगे कालिक्रम होगा और बावा साब खुब रोएंगे धार मार मार के और कोई नहीं सुनेगा बावा साब की क्योंकि बावा साब को कोई मानता नहीं, बावा साब ने जो कहा, और्गनाइज हो जाईए, संग्डित हो जाईए, उस सेंटेंस को कोई काम नहीं करता, कोई कहता भी नहीं, पत्तकार भी नहीं कहता, पत्तकार अपने आपको इतना बुद्धी जी भी बनता है, पर वो भी प में जाए जो लोग हैं उसे कोई लेंदरा नहीं इसलिए नेता आपस काप्ले करे के लों हैं इडा आग आ वो कैसे अनुई आई है अरे नेता तो आपको अलग-अलग करने के लिए अलग-अलग काय क्रण लगाए गाएगा ही एक सहर में पर आप कहे जाते हो आपको इतना भी समझ नहीं है कि बावा साब अंबिटकर ने क्या कहा है अगर नेता एक सहर में एक जगे एक इबार में अगर अलग-अलग काईकरम लगाते हैं तो आपको किसी के काईकरम में नहीं जाना चाहिए काईकरम में तब जाना चाहिए जब एक सहर में एक काई करम हो, एक महापुरुसका हो, और वो भी अपनी रोटी साथ लेकर, तो नेता दोसी नहीं है, भंते दोसी नहीं है, चीवर में जो लोग बैठे हुए हैं, चाहे वो चीवर का मान जाने या ना जाने, वो दोसी नहीं है, जो वहाँ अलग-अलग खेम है वो भिक्वर कम है नेता ज्यादा है पर आप तो साधना आदमी हो आपको पर इन्के अवाय साथ कि समय मजस्वर से जाना है। आपको कौन सी मजबूरी थी, मत जाते हैं आप, आपको नहीं जाना चाहिए, जहां बावास आपके टुकड़े होते हों, जहां बावास आपके मिसल मुव्मेंट के टुकड़े होते हों, जहां एकी दिन, एकी तारीक और एकी जगह, एकी सेर में लगलग कारेकरम लगते हों आपको किसी काईकरम में नहीं जाना है कसम खाईए बाबा साब की और कसम खाईए अपने बुद्ध की और कसम खाईए अपने धम की और कसम खाईए अपने बच्चों की और कसम खाईए अपनी कि आप ऐसे किसी काईकरम में नहीं जाएंगे जो काय Executive हमारे समाज़ को तोड़ता हो जो हमारे समाज़ को भिनविन करता हो हमारी मौत इस कारण से हुघे है क्योंकि हम बिना सोचे समझें नेताओं के चंगल में फच जाते हैं और एकी सहर में एकी महा पुरुस्का एकी जगे एकी तारीक पर 20 कायकरम होता है और हम 20 काईकरे में अलग अलग जाके शिक्र करते हैं और बिना सोचे समझे करते हैं बिना जाने करते हैं और वो नेता और वो भिक्कू और वो चीवधारी लोग ये समझते हैं कि लोग हमारे पीछे हैं और जैजैकार कर रहे हैं इसको खतम कीजिए, इसको बदलिए, अगर आपने इसको खतम नहीं किया, इसको बदला नहीं और जाना बंद नहीं किया, आपके बच्चे बचेंगे नहीं, ये बलकुल तै है, ये बलकुल निश्चत है, इसलिए बावा साव अंबेटकर आगरे में रोए, इसलिए बावा स सहर में एक ही जगे एक ही इस्थान पर एक ही समय लोग अलग-अलग बावस आपके काईक्रम लगाएंगे बचिये इससे ये बीमारी है दुनिया में किसी भी महापुरुस का जनन दिन एक ही सहर में लोग अलग-अलग नहीं मनाते एक दिन अगले दिन मनाते हैं जैसे है तो एक सहर, एक महापुरुस tradition एक समय, एक जगय एक काईक्रम होना चाहिए दूसरे काईक्रम हैं नहीं जाना, नहीं जाना, नहीं जाना संगग नमामी, संगग नमामी, संगग नमामी यह लड़क